दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज जिस मेवा वृक्ष की जानकारी लेकर आए हैं उसके फलों की गिरी जो उसकी रचना होती है वह दिमागी रचना जैसी होती है। यही नहीं, यह मेवा खूब गर्म तासीर वाला, दिल दिमाग को शक्ति देने वाला होता है। कहते हैं इसकी गिरी के गुण जो होते हैं वह काजू बादाम के गुणों जैसे ही होते हैं। यह वात विकृति का शमन करती है, दर्द पीड़ा का नाश करती है, लेकिन खूब गर्म तासीर की होने के कारण पित्त की वृद्धि करती है, चिकना तैलयुक्त होने के कारण कफ की वृद्धि कर देती है। इसे संस्कृत में अक्षोट, रेखाफल, सैल पीलू, कर्पराल, हिंदी बंगला में अखरोट, गुजराती व मराठी में अखरोट, अंग्रेजी में walnut तथा लैटिन में जुगलांस, रेगिया आदि कहकर इसको पुकारते हैं। इसके वृक्ष हिमालय क्षेत्रों में पाँच हजार से दस हजार फुट की ऊंचाई तक खूब पाए जाते हैं। इसके वृक्ष कश्मीर, भूटान, अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, तिब्बत, चीन आदि क्षेत्रों में खूब पाए जाते हैं। इसके वृक्ष स्वयंजात रूप से उगे यानी जंगली रूप से उगे तथा बोए गए दोनों तरह के होते हैं। लेकिन खास बात यह है कि जिन पेड़ों को बोया जाता है उनके अखरोट फलों का जो छिलका होता है वो पतला तथा गिरी खूब मोटी होती है। इसी कारण इन्हें कागजी अखरोट कहते हैं। इन्हें ही अच्छा माना जाता है क्योंकि यह आसानी से टूटते हैं और इनकी गिरी भी आसानी से निकल जाती है। वहीं जो अखरोट कट्ठा मोटे छिलके वाले कठोर जंगली रूप से उगे होते हैं उनमें न गिरी ठीक से निकलती है तथा ना ही वे आसानी से फूटते ही हैं। दोस्तों कुछ खास बातों की बात करें तो अखरोट की जो गिरी होती है वह दिमागी बनावट जैसी दिखती है। वहीं अखरोट गिरी में खूब चिकनाहट यानी तेल होता है, जो तेल खूब गर्म होता है। वहीं पहाड़ी लोग अखरोट के जो कच्चे फल होते हैं, हरे फल होते हैं, उनको अचार बनाकर खाते हैं तथा पके फल जो होते हैं उनकी गिरी तो प्रसिद्ध मेवा है ही। तो दोस्तों प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक और अद्भुत जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।